अस्सलाम वालेकुम। Urdu for Students channel पर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। चलें तो शुरू करते हैं अपना आज का सबक। जैसा कि आपको मालूम है कि पिछली वीडियोस मैंने Harof ki iqsam के बारे में बनाई थी, तो हमारी आज की वीडियो जो है इसमें भी, इसमें भी मैं आपको दो हरूफ के बारे में बताऊंगी। हरूफ सबसे पहला है Harof Istafham। इसमें मैं आपको बताऊंगी कि Harof Istafham कौन से होते हैं और जुमलों में उनका क्या इस्तेमाल है। चलें तो देखते हैं। जी, सबसे पहले हम देखते हैं Harof Istafham की तारीफ़। ये वो हरूफ हैं जो कुछ पूछने के मौका पर इस्तेमाल होते हैं, सवाल करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। यानी जब आपने किसी से कोई बात पूछनी हो, कोई सवाल करना हो, तो इन हरूफ का इस्तेमाल किया जाता है। और हमारी रोज़मर्रा की बातचीत में, रोज़मर्रा की गुफ्तगू में इसका इन इन हरूफ का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। और इनके बाद सवालिया निशान का इस्तेमाल भी ज़रूर किया जाता है इन जुमलों में, जहाँ जिनमें हरूफ का, Harof Istafham का इस्तेमाल हो। चलें तो अब देखते हैं कि हम जुमलों में इनको कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं और ये हरूफ कौन-कौन से हैं। जी, ये देखिए आपके सामने Harof Istafham की एक छोटी सी फहरिस्त है, जिसमें है क्या, कब, कैसे, कितना, क्यों, कौन, कहाँ। जी, तो इन हरूफ को देखकर आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि ज़्यादातर आप ये हरूफ तब ही इस्तेमाल करते हैं जब आपने किसी से कुछ पूछना हो या किसी से कोई सवाल करना हो। चलें अब हम जुमलों में इनका इस्तेमाल देखते हैं। ये देखिए आपके सामने कुछ तस्वीर हैं। सबसे पहली तस्वीर में ये एक क्वेश्चन मार्क भी बना हुआ है, यानी सवालिया निशान। ये कैसे होगा, तो इस जुमले में कैसे जो है वो Harof Istafham है, यानी ये अब किसी चीज़ के बारे में भी कह रहा है कि ये सवाल कैसे होगा या ये काम कैसे होगा। दूसरा जुमला है बाहर कौन है, यानी अगर कोई दरवाज़ा खटखटा रहा है और आपने पूछना हो कि बाहर कौन है, तो उस जुमले में भी Harof Istafham का इस्तेमाल किया जाता है। और ऐसे ही अगर आपने अचानक किसी से कोई बात पूछनी हो या आपको कोई बात पता चले तो बेख्तियार आपके मुंह से निकलता है क्यों, तो क्यों भी Harof Istafham है। इसके अलावा किस लिए, काहे को, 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 कितना, कितनी, कितने, ये कितने पैसे हैं, ये कितनी गाड़ियां हैं, तो ये सब Harof Istafham हैं।
चलें तो अब चलते हैं अपने अगले हर्फ की तरफ। हमारा अगला हर्फ है Harof Tehseen. सबसे पहले हम देखेंगे कि Harof Tehseen कौन कौन से हैं और इसकी तारीफ़ क्या है। जी, ये देखिए स्क्रीन पर आपको इसकी तारीफ़ नज़र आ रही है। Harof Tehseen ये वो हरूफ हैं जो किसी चीज़ की तारीफ़ के लिए इस्तेमाल होते हैं और इन्हें हरूफ इनबसात भी कहा जाता है। जी हाँ, ये वो हरूफ होते हैं कि जब आपको कोई चीज़ बहुत अच्छी लगती है, बहुत प्यारी लगती है या किसी ने कोई बहुत अच्छा काम किया हो तो बेइख्तियार आपका दिल करता है कि आप इसकी तारीफ़ करें। और ख़ुशी के मौका पर भी कुछ हरूफ बेइख्तियार हमारे मुंह से निकलते हैं, तो ऐसे हरूफ को हम कहते हैं Harof Tehseen. चलें तो देखते हैं कि Harof Tehseen कौन कौन से हैं। जी, ये देखिए आपके सामने Harof Tehseen की एक फहरिस्त है। सुबहान अल्लाह, मरहबा, शाबाश, आफरीन, खूब, वाह वाह, आहा, माशाअल्लाह, बहुत खूब, जज़ाकल्लाह। जी, ये हमारी रोज़मर्रा गुफ्तगू में शामिल बहुत ऐसे अल्फाज हैं जो कि हम अक्सर मौका पर इनका इस्तेमाल करते हैं। जैसे अगर हम कोई बहुत खूबसूरत चीज़ देखते हैं तो हम कहते हैं सुबहान अल्लाह कितना प्यारा मौसम है, यानी अल्लाह ताला ने कितना प्यारा मौसम बनाया है। ऐसे ही जो मरहबा है ये अरबी लफ्ज़ है और इसका मतलब होता है किसी को खुश आमदीद कहना, खुशी से, बड़ी चाहत से, बड़े एहतराम से। जैसे मैंने ये एक लिखा है कलमा आपके सामने, मरहबा रमज़ान, यानी रमज़ान को खुश आमदीद कहते हुए। चलें कुछ और मिसालें देखते हैं। जैसे ये एक आपके सामने एक मिसाल है, इसमें मैंने लिखा है वाह वाह। अब मैंने इसमें तीन Harof Tehseen लिखे हैं, वाह वाह, बहुत खूब, शाबाश। ये आपने देखा होगा कि जब आप कोई अच्छा काम करते हैं तो सब आपकी बहुत तारीफ़ करते हैं, तो आपको ऐसे ही लफ्ज़ सुनने को मिलते होंगे, शाबाश, खूब, बहुत खूब या वाह वाह। तो आप अच्छे काम करते रहिए ता, ताकि आपको Harof Tehseen सुनने को मिलते रहें। हाँ जी, उम्मीद है कि आपको Harof Istafham और Harof Tehseen की अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए ताकि आपको आइंदा भी ऐसी तालीमाती और मालूमाती वीडियोस मिलती रहें। अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।